नमस्कार, स्वागत आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि क्या सरकार जो है वो लोकसभा और सभी राज्यों की विधानसभाओं के चुनाव को एक साथ करवाने को लेकर मन बना चुकी है क्या? क्योंकि 18 सितंबर से विशेष सत्र जो है वो आयोजित किया जा रहा है। देखिए, तीन सत्र होते हैं, उसके बारे में मैं डिस्कस करूंगा और उन तीन सत्र के अलावा जो है एक विशेष सत्र भी जो है वो वहाँ पे बुलाया गया। हमारी इस वीडियो में मेन फोकस ये नहीं रहेगा कि विशेष सत्र क्या होते हैं। विशेष फोकस यहाँ पर जो फोकस रहेगा वो इस बात पे कि क्या देश में लोकसभा और सभी राज्यों की विधानसभाओं के जो चुनाव है वो क्या एक साथ हो सकते हैं। एक साथ हो सकते हैं तो इसके लिए क्या-क्या फ़ायदे होंगे या फिर इससे क्या-क्या नुकसान होंगे, इन तमाम चीज़ों को हम जो है इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। एक न्यूज़ आती है, One Nation One Election, जो सरकार जो है इसके ऊपर विचार कर रही है। अब यहाँ पर इसको लेकर काफ़ी सारी जो है चर्चाएं जो है वो एक टाइम में कहेंगे कि अपोजिशन जो है वो इसके खिलाफ आ गई है, तो वो कह रहे हैं कि ये सब चीज़ें नहीं हो सकती हैं। क्या ये पहले नहीं होती थी क्या? क्या सरकार जब भारत जब आज़ाद हुआ तब क्या एक साथ इलेक्शन नहीं होते थे? कभी सभी राज्यों के और लोकसभा के इलेक्शन क्या सब एक साथ नहीं होते थे? अब ऐसा क्या हो गया कि राज्य और लोकसभा के चुनाव एक साथ नहीं हो पा रहे हैं, क्या इनको एक साथ लाया जा सकता है? इन तमाम चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। देखिए, लोकसभा और राज्य विधानसभाओं के एक साथ चुनाव करने के लिए लगभग यहाँ पे देखिए 30 लाख electronic voting मशीनों की और मतदाता सत्यापन पेपर ऑडिट ट्रेल की, यानी VVPAT जिसको कहते हैं, ईवीएम और VVPAT, 30 लाख इनकी जरूरत पड़ने वाली है। एक साथ यहाँ पे इलेक्शन होने हैं तो इतनी संख्या के अंदर ईवीएम मशीन की जरूरत पड़ेगी। ईवीएम मशीन यानी कि जिसके अंदर आप एक बटन दबाते हैं पर्टिकुलर पार्टी को वोट देने के लिए, और साथ में एक VVPAT जिसको हम कहते हैं आ, मतदाता सत्यापन पेपर ऑडिट ट्रेल, यानी कि आपने अगर Congress का अगर आपने बटन दबाया है तो वहां पर आपका वोट Congress को गया है नहीं गया, उसकी एक रसीद या एक इमेज आपको वहां पर दिखती होगी उस मशीन में। तो वो एक चीज होती है, नहीं दोनों मशीन एक साथ चलती हैं। तो कहा गया है कि 30 लाख मशीनों की यहाँ पे जरूरत पड़ेगी। देश भर में साथ साथ केंद्रीय बलों को तैनात करने के लिए लॉजिस्टिक चुनौतियां बहुत बड़ी होंगी, क्यों लेकिन दुर्गम नहीं होंगी। कई पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्तों के अनुसार, देखिए जो भारत में Chief Election Commissioner जो रह चुके हैं, काफ़ी सारे रहे हैं, उसमें कुछ ने कहा है कि हाँ एक साथ चुनाव करवाए जा सकते हैं लोकसभा और राज्य विधानसभाओं के, लेकिन कुछ ने कहा है कि ये सब चीज़ें पॉसिबल नहीं है। लेकिन कुछ एक इसके ऊपर कोई भी टिप्पणी नहीं करना चाहते। जो आज के जो वर्तमान के जो Chief Election Commissioner, उन्होंने इस बात पर कोई भी टिप्पणी नहीं की है।
अब देखिए, ये सब चीज़ें जो है वो चर्चा का विषय क्यों बनी। अभी हाल ही में बात बोली गई कि सितंबर 17 से अभी जी ट्वेंटी होगा 9-10 को, 9-10 के जी ट्वेंटी होने के बाद क्या है, देश में विशेष सत्र जो है वो आयोजित किया जा रहा है। क्या देश में विशेष सत्र आयोजित किया जा सकता है? हाँ, इसके पीछे एक आर्टिकल है, पर राष्ट्रपति जो है उस आर्टिकल का यूज कर, कर करके क्या कर सकते हैं, विशेष सत्र आयोजित कर सकते हैं। ये पहली बार नहीं हो रहा है। आप सोचें कि क्या पहली बार विशेष सत्र आयोजित किया जा रहा है? नहीं, पहली बार नहीं हो रहा है, इससे पहले भी कई बार विशेष सत्र आयोजित करवाए जा चुके हैं। देखिए, फिर से मैं कह दूं कि यहाँ पर विशेष सत्र पर मुझे वहाँ पर डिस्कस नहीं करना है, मेन फोकस हमें करना है कि क्या एक साथ देश में लोकसभा और विधानसभाओं के चुनाव हो सकते हैं। तो यहाँ पर जो बोला गया है कि सात मेन टॉपिक हैं, या इसके अलावा एक आठवां टॉपिक भी ये हो सकता है कि देश का नाम जो है वो इंडिया से बदलकर, इंडिया से बदलकर क्या कर दिया जाए, भारत कर दिया जाए। इसके ऊपर भी काफ़ी सारे कयास लगाए जा रहे हैं, क्योंकि हाल ही में जैसी न्यूज़ हमें देखने को मिल रही थी, तो एक यूसीसी के ऊपर यूनियन सिविल कोड, इसको लागू करने के लिए यहाँ पर कोई प्रस्ताव लाया जा सकता है। कहा जा रहा है कि 10 मेन जो 10 जो टॉपिक हैं शायद यहाँ पर डिस्कस किए जाएं, जो 18 सितंबर को विशेष सेशन जो है यहाँ पर बुलाया जा रहा है। इसके अलावा women reservation bill, early Lok Sabha election भी हो सकते हैं, प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट, यानी यहाँ पर काशी विश्वनाथ और मथुरा के अंदर को लेकर आप यहाँ पर इसको लेकर भी कोई एक्ट लाया जा सकता है। एक permanent membership in UN security council, या फिर यहाँ पर thanksgiving on Chandrayaan three success, इसके ऊपर भी यहाँ पर डिस्कस हो सकती है। अब आ जाते हैं, केंद्र सरकार ने क्या किया, 31 अगस्त को संसद का विशेष सत्र बुलाने का ऐलान किया। संसदीय कार्य मंत्री जो प्रहलाद जोशी हैं, उन्होंने अपने एक्स जो सोशल मीडिया है, एक्स आप यहाँ पर दूसरा मतलब ना निकाल लें, एक्स जो जो पहले क्या होता था, ट्विटर जो हुआ करता था, अब उसका नाम जो है वो एक्स हो गया। इस सोशल मीडिया पर अकाउंट, अपने अकाउंट से वहाँ पे लिखा कि संसद का स्पेशल सेशन जो है वो 18 से लेकर 22 सितंबर को बुलाया जाएगा और ये जो विशेष सत्र है नए संसद भवन में होगा। 5 बैठकें इसके अंदर होने वाली हैं और विशेष सत्र के अंदर 10 से ज़्यादा जो है अहम बिल जो पेश किए जाने की उम्मीद है। यह विशेष सत्र हाल ही में जो खत्म हुआ मानसून सत्र है उसके कुछ ही दिन बाद बुलाया जा रहा है और यह कोई पहला मौका नहीं है कि ऐसा विशेष सत्र बुलाया जा रहा है, इससे पहले भी सरकार ने विशेष सत्र का आयोजन किया भी है। अब यहाँ पर आपको बता दें कि एक साल में संसद में 3 सत्र आयोजित किए जाते हैं। बजट सत्र हो गया, मानसून सत्र हो गया और शीतकालीन सत्र हो गया। शीतकालीन सत्र आएगा, लेकिन अभी मानसून सत्र के बाद जो 18 सितंबर से विशेष सत्र बुलाया जा रहा है। हालांकि जरूरत पड़ने पर राष्ट्रपति विशेष सत्र बुला सकते हैं। संविधान का अनुच्छेद आर्टिकल 85 के क्लोज 1 में राष्ट्रपति को संसद के प्रत्येक सदन में ऐसे समय पर समन जारी करने का अधिकार है। तो यहाँ पर आप चीजें समझ लीजिए, कोई सरकार अपनी मर्जी से नहीं या अपने थोप नहीं रही है कि हाँ मैं हम तो बुलाएंगे, भाई राष्ट्रपति को अधिकार है, आर्टिकल वो लिखा गया है, उसका यूज करके उन चीज़ों को किया जा सकता है और इससे पहले भी वो किया गया है।
अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं One Nation One Election, यानी कि एक देश एक चुनाव, जो पूरे देश में एक साथ लोकसभा और विधानसभा के चुनाव हों, इस चीज से मतलब है इसका। आज़ादी के बाद उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ अड़सठ, सड़सठ लोकसभा में और विधानसभा इनके एक साथ चुनाव हुआ करते थे। लेकिन उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ उनहत्तर में क्या हुआ, विधानसभा समय से पहले ही भंग हो गई, जिससे क्या हुआ 1970 में लोकसभा भी भंग हो गई। अब यहाँ पर जो इनका जो तालमेल एक साथ चला करता था लोकसभा और विधानसभा का, ये जो चीजें हैं वो पीछे रह गई, या फिर कहें कि ये तालमेल जो वो बिगड़ गया है यहाँ पर। अब बात की जा रही है कि इन सब चीज़ों को फिर से लाया जाए। क्यों लाया जाए, इसके पीछे तर्क किया जा, दिया जा रहा है कि देखिए इससे काफ़ी ज़्यादा जो है पैसा खर्च हो रहा है। अगर लोकसभा के इलेक्शन अलग हो रहे हैं, राज्यसभा राज्य के विधानसभा के इलेक्शन अलग हो रहे हैं, तो इससे बहुत ज़्यादा खर्चा हो रहा है। इस खर्चे को कम किया जा सकता है। कितना कम किया जा सकता है फिलहाल वो तो नहीं बताया, लेकिन हाँ एक एस्टिमेट दिया गया है कि बहुत ज़्यादा खर्चा हो रहा है। वो भी मैं आपको एक चार्ट है उसके अंदर मैं आपको दिखाऊंगा कितना ज़्यादा खर्च किया गया है। अब एक सौ नाइनटीन सिक्सटी सेवन के बाद जो आपको पता है कि चुनाव एक साथ तक यहाँ तक होते थे, लेकिन फिर क्या हुआ, विधानसभा लोकसभाओं के कार्यकाल अपने समय से पहले भंग हो गए थे, जिससे क्या हुआ, ये जो तालमेल है ये बिगड़ गया। अभी हाल ही में वर्तमान में जो है आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, उड़ीसा, सिक्किम, यहाँ पर क्या है कि चुनाव जो है लोकसभा चुनावों के साथ ही होते हैं। 2022 के जो तत्कालीन जो चीफ इलेक्शन कमीशन हुआ करते थे सुशील चंद्रा, उन्होंने कहा था कि भारत का जो चुनाव आयोग है यानी ECI, election commission of India, वो एक साथ चुनाव करने के लिए पूरी तरह तैयार है। ये बात बोली गई थी जो पहले चीफ चीफ इलेक्शन कमिश्नर हुआ करते थे। अब हाल ही में जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है राजीव कुमार, उन्होंने कहा कि देखिए हम इस मुद्दे पर कोई टिप्पणी करना ही नहीं चाहते, उन्होंने टिप्पणी करने से ही मना कर दिया। तो एक जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर वो तो कह रहे थे कि हाँ जो ईसीआई है यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, ये तो पूरी तरीके से तैयार है। अभी हाल ही में जो इनके जो वर्तमान इनके जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उन्होंने इसके ऊपर बात करने से ही मना कर दिया। तो इससे क्या मतलब निकालें हम। अब वोटिंग मशीन जो मैंने बताया ना 30 लाख की जरूरत पड़ेगी, तो इसको एक बार समझ लीजिए। ये जो वोटिंग मशीन है इनका यूज कितनी बार किया जा सकता है, एक वोटिंग मशीन का हम कितनी बार यूज कर सकते हैं, इसकी एक्सपायरी डेट होती है या नहीं होती है, इन सब चीज़ों को समझना होगा। देखिए अनुमान के मुताबिक जो है एक साथ चुनाव कराने के लिए 30 लाख ईवीएम मशीन की आवश्यकता होगी। जो पहले पूर्व यानी सीईसी यानी कि chief election commission CEI chief election commissioner of India जो थे रावत जी ने, उन्होंने कहा था कि सरकार ने ईसीआई यानी इलेक्शन कमीशन इंडिया 2015 में एक साथ चुनाव करने की जो क्या ये पॉसिबल है या नहीं है इसका अध्ययन करने के लिए कहा था।
तो यहाँ पर ईसीआई ने उन्नीस सौ बयासी से सिफारिश कर रहा है कि उन राज्य विधानसभाओं को वापस लाने के लिए एक संशोधन लाना जाना, लाया जाए जो लोकसभा के साथ समन्वय से बाहर हो गए हैं। यानी कि 1982 से जिन राज्यों के इलेक्शन लोकसभा के साथ नहीं हो रहे हैं उनको साथ लाया जाए, उसके लिए संविधान में संशोधन करना पड़ेगा। संविधान में संशोधन कैसे? या तो लोकसभा को पहले भंग करो या इसको बाद में भंग करो, इसका कार्यकाल बढ़ाओ, या राज्य विधानसभा का राज्य विधानसभा का कार्यकाल बढ़ाओ या उसे कम करो। तो इन सब चीज़ों को करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि भाई साहब आपको एक अमेंडमेंट यहाँ पर करना पड़ेगा। 2015 में हमने सरकार को एक व्यवहार्यता रिपोर्ट सौंपी थी। इसके लिए संविधान में संशोधन की आवश्यकता होगी। संविधान के साथ साथ एक एक्ट है, people representation of people act, लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम, इसमें भी संशोधन की आवश्यकता होगी। और ईसीआई को अधिक ईवीएम और VVPAT बनाने के लिए अधिक समय देने के लिए अधिक समय देना होगा और धन की भी आवश्यकता होगी। कुल मिलाकर 30 लाख सीयू यानी कंट्रोल यूनिट की आवश्यकता होने वाली है, ये बात है वो रावत जी ने कही थी। अब यहाँ पर एक बात और आती है हमारे सामने, कानून मंत्री ने संसद को बताया था कि मार्च तक ईसीआई के पास ईवीएम की 13.06 लाख सीयू और 17.77 लाख मतपत्र इकाई यानी बीयू यूनिट थी। अन्य जो 9.09 लाख सीयू और 13.26 लाख बीयू उत्पादन में थे यानी प्रोसेस में थे, जिसे कुल मिलाकर 22 लाख जो है वो सीयू यूनिट हो गई हमारे सामने, सीयू हो गई, और 31.03 जो है वो बीयू हो गई हमारे सामने। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान गांधीनगर में जो स्थित है उसके निदेशक और ईवीएम पर ईसीआई के तकनीकी समिति के सदस्य प्रोफेसर रजत मूना ने कहा था कि 6 से 7 लाख ईवीएम के निर्माण के लिए लगभग एक साल लग गया। एक साल लग गया 6 से 7 लाख मशीनें बनाने में। अब जिससे क्या है कि 2014 में एक साथ चुनाव कराने की जो बात है वो मुश्किल है, डिफिकल्ट है, वो नहीं हो सकती। एक तरफ ये बात भी हमारे सामने निकल कर आती है। अब आती है हमारे सामने इंक्रीज्ड कॉस्ट। देखिए, सरकार और संसद की समितियों पर सौंपे गए ज्ञापनों में ईसीआई ने वर्षों से इस बात पर जोर दिया कि एक साथ चुनाव कराने के लिए उसे क्या करना होगा। कार्मिक, लोक शिकायत, कानून और न्याय पर संसदीय स्थायी समिति ने अपनी 2015 की रिपोर्ट में ईसीआई द्वारा बताई गई कई कठिनाइयों का उल्लेख किया था कि भी 2015 में जो रिपोर्ट दी गई थी इसमें कुछ खामियां हैं जिससे भाई हम नहीं कर सकते, कुछ एक ने इसका सपोर्ट भी किया था। उनके द्वारा उजागर किया गया मुख्य उद्देश्य मुख्य मुद्दा यह था कि एक साथ चुनाव कराने के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और मतदाता सत्यापन योग्य पेपर ऑडिट ट्रेल मशीन के बड़े पैमाने पर खरीद की आवश्यकता होगी। ईवीएम और VVPAT मशीन ये खरीदनी पड़ेंगी, ऑब्वियसली खरीदनी पड़ेंगी। एक साथ चुनाव हो रहे हैं, एक साथ चुनाव हो रहे हैं तो इतनी मशीनों का आपको खरीदना पड़ेगा। जब आप इनको खरीदेंगे तो कीमत क्या आ जाएंगी, तो कीमत यहाँ पर बोला गया कि नौ हज़ार दो सौ चौरासी करोड़ रुपए की आवश्यकता होगी ईवीएम और VVPAT मशीन के लिए। मशीनों को हर पंद्रह साल में बदलने की भी आवश्यकता होगी। ये देखिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि एक मशीन आपने ले ली, उस मशीन को आप पंद्रह साल तक ही यूज कर सकते हो, पंद्रह साल बाद उसको बदलना होगा। अब पंद्रह साल बाद आपने, अब मान लीजिए कि आपने लोकसभा और विधानसभा के चुनाव एक साथ करवा लिए, आपने कोई भी संशोधन कर दिया, संशोधन करने के बाद क्या है कि लोकसभा और विधानसभा के चुनाव हो रहे हैं, पाँच साल बाद एक, पाँच साल में हुए, फिर पाँच साल बाद हुए, भाई पहली बार यहाँ हुए, फिर पाँच साल छोड़ के यहाँ पर हुए, फिर यहाँ पर हुए, यानी पंद्रह साल जब बीत जाएंगे इस बात को, यहाँ पर आपने नई मशीनें लेके आए, पाँच साल यहाँ बीते, पाँच साल यहाँ बीते, पाँच साल यहाँ पर, तो पंद्रह साल बीत जाएंगे। अब यहाँ पर जो आगे का चुनाव करवाने होंगे तो यहाँ पर वो मशीनें काम नहीं आएंगी, क्योंकि अब उनकी एक्सपायरी डेट हो चुकी है। अब हो चुकी है तो दोबारा से आप वो खर्चा करिए। अब दोबारा से वो आप खर्चा करेंगे तो इससे क्या होगा कि देखिए नौ हज़ार दो सौ चौरासी करोड़ तो इतने लग गए थे, फिर से और ज़्यादा खर्चा यहाँ पर बढ़ने वाला है। तो यहाँ पर यह बात बोली गई। अब रावत जी ने कहा कि अभी तक जो ECI है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, दुनिया का सबसे चुनाव कराता है, सबसे सस्ता चुनाव कराता है, एक डॉलर एक वोट पड़ता है हमारे देश में। इसका मतलब है कि प्रत्येक ईवीएम का उपयोग जो है वो कई जगह कई चुनावों में किया जाता है। यदि एक साथ चुनाव होते हैं तो ईवीएम का उपयोग तीन चुनावों के लिए किया जाएगा। आपको पता है कि अधिकतम लगभग पंद्रह वर्ष तक। दो हज़ार इक्कीस में संसद को दिए गए एक जवाब के अनुसार दो हज़ार चौदह से दो हज़ार उन्नीस तक केंद्र सरकार ने राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों को चुनाव कराने के लिए पाँच हज़ार आठ सौ चौदह करोड़ रुपए दिए थे। अब यहाँ पर जो बात बोली गई है ना कि एक डॉलर एक वोट, तो इसको आपको समझना होगा। एक चार्ट में आप लोगों को दिखाता हूं कि भारत में अगर अलग-अलग चुनाव हो रहे हैं तो कितना खर्चा हो रहा है और एक साथ जब चुनाव होंगे तो कितना खर्चा कम हो जाएगा। एक रिपोर्ट आती है, न्यूज में भी वो बात आती है कि एन एस्टिमेट सिक्सटी थाउजेंड करोड़ रुपए, यानी साठ हजार करोड़ रुपए जो है वो खर्च हो गए थे सरकार के अभी हाल ही में जो चुनाव हुए थे लोकसभा के उसके अंदर। और सबसे ज्यादा BJP ने इसका पैंतालीस परसेंट शेयर था इस साठ हजार करोड़ का, ये एक स्टडीज ने बताया। अब, अब यहाँ देखिए उन्नीस सौ बावन के लोकसभा चुनाव में दस पॉइंट पाँच दो करोड़ रुपए खर्च हुए थे, दो हज़ार चौदह में ये तीन हज़ार आठ सौ सत्तर करोड़ रुपए खर्च हुए। आप सोचिए कितना ज़्यादा खर्चा बढ़ गया है। अब जब अलग-अलग चुनाव होते हैं तो कितना खर्चा होता है आप इस चार्ट से आसानी से समझ सकते हैं। यहाँ से आप देखिए कि कितना ज़्यादा खर्चा बढ़ता जा रहा है। क्या आने वाले टाइम में खर्चा कम होगा? ऑब्वियसली नहीं, ये और ज़्यादा बढ़ जाएगा। कहा गया है कि भारत के अंदर इलेक्शन जो है वो बहुत ज़्यादा महंगा होता है पूरी दुनिया के अंदर। अब ये बात बोलना कि एक डॉलर एक वोट सबसे सस्ता चुनाव कराता है, तो इसके ऊपर सोचने वाली बात है क्या वाकई में वो सब चीज़ें हैं या नहीं हैं। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हाँ इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की ये जो बात है वो गलत है, हमें एक साथ एक चुनाव कराने चाहिए, वो अब बहुत सारी जो है मुद्दे इसके सामने आते हैं कि कुछ तर्क हैं, कुछ कहते हैं कि हाँ करवाने चाहिए, कुछ कहते हैं कि नहीं करवाने चाहिए। वहीं 2015 में एक लॉ कमीशन की एक रिपोर्ट आई थी One Nation One Election को लेकर। इसमें बताया गया था कि अगर एक साथ आप लोकसभा और विधानसभा के चुनाव कराएंगे तो इससे करोड़ों रुपए बच जाएंगे। हाँ, अब उन्होंने ये नहीं बताया था कि कितने रुपए बच जाएंगे। देखिए, इन्होंने कहा था कि आप देखिए, अगर आप एक साथ इलेक्शन करवाते हैं सभी लोकसभा और सभी विधानसभा के, लोकसभा और सभी विधानसभा के अगर आपने इलेक्शन करवा लिए तो जो जो एक आचार संहिता लगती है, आचार संहिता लगती है, उससे क्या होता है कि काफ़ी सारे जो डेवलपमेंट है वो बाधित हो जाते हैं। आचार संहिता मतलब क्या होता है? देखिए, आचार संहिता का मतलब होता है जब इलेक्शन की डेट घोषित हो जाती है और जब तक रिजल्ट नहीं आ जाते तो इस अवधि तक कोई भी सरकारी काम नहीं हो पाता, मतलब कि कोई भी रिक्रूटमेंट नहीं हो पाती, ना ही यहाँ पर कोई भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट जो है वो चल पाता है। तो एक तरीके से आप समझिए यहाँ पर कोई सरकार है ही नहीं, जो सत्तारूढ़ सरकार है और जो अपोजिशन सरकार है वो एक ही प्लेटफॉर्म पर आ जाती है यहाँ पर। अब ये नहीं है कि वो अपनी सरकारी मशीनरी का यूज कर ले सरकार के अंदर, ऐसा नहीं हो सकता। तो ये आचार संहिता होती है। अब ये आचार संहिता जब तक रहती है तो यहाँ पर कोई भी डेवलपमेंट प्रोग्राम नहीं हो रहा। अब सोचिए एक साथ इलेक्शन होंगे सभी राज्यों के अंदर, लोकसभा के अंदर, तो इससे क्या होगा, एक ही बार में ये सब चीजें होंगी, एक ही बार ये ब्रेक लगेगा। वरना क्या होता है, अलग अलग हो रहे हैं तो राज्यों के अंदर फिर से आचार संहिता लग रही है, फिर से आचार संहिता लग रही है अलग अलग राज्यों में, जिससे क्या डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है वो बहुत ज्यादा बाधित हो रहे हैं। तो एक तर्क तो ये दिया जाता है, आचार संहिता मैंने आप लोगों को बता ही दी है। अब जब इतना हो रहा है तो, तो सरकारी जो चुनाव है उसका खर्च देखिए, अब आप काफ़ी सारे के दिमाग में ये भी आता है कि सरकारी जो मतलब सरकार जो है वो चुनाव का खर्च खुद वहन करती है या नहीं करती। ऑब्वियसली सरकार ही वहन करती है, लेकिन जो एक होता है ना उम्मीदवार खड़ा है, वो अगर उसको अपना अपने आप को प्रचार प्रसार करना है तो उसका खर्च तो वो खुद वहन करता है। भाई 1979 के अंदर लॉ कमीशन ने चुनावी खर्च को लेकर एक गाइडलाइन जारी की थी। इस गाइडलाइन के मुताबिक लोकसभा का सारा जो खर्च है वो केंद्र सरकार उठाएगी और विधानसभा का जो सारा खर्च है चुनाव का वो विधान वहां की राज्य सरकार उठाएगी। अगर एक साथ चुनाव होते हैं राज्यसभा मतलब कि राज्य की विधानसभा और लोकसभा के, तो वहां पर जो खर्चा है वो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट जो है वो बट जाएगा यहाँ पर। अब साथ चुनाव करने से खर्चा बचाया जा सकता है तो हो क्यों नहीं रहा ये सब चीजें? अब यहाँ पर अलग अलग तर्क आते हैं। देखिए ईवीएम को लेकर मैंने आप लोगों को बताया, इसकी बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ेगी, पंद्रह साल बाद फिर से मशीनें बदलनी पड़ेंगी। एक और चीज़ जो यहाँ पर आ रही है, सबसे बड़ी जो दिक्कत है उस चीज़ को मैं आपके सामने लाना चाहूँगा। देखिए पाँच साल का कार्यकाल होता है लोकसभा का और राज्य राज्य की विधानसभा का, विधानसभा का और लोकसभा का पाँच साल का कार्यकाल होता है। यहाँ पर आर्टिकल जो आता है हमारे सामने 83 का आता है और यहाँ पर जो आर्टिकल आता है 172 आता है। यहाँ पर बोला गया है कि पाँच साल का कार्यकाल होगा, यहाँ पर भी बोला गया है कि पाँच साल का कार्यकाल होगा। ऑब्वियसली सही है, सब चीजें सही चल रही हैं, लेकिन बोला गया है आर्टिकल 83 का क्लोज टू, क्लोज टू, जिसमें ये बात बोली गई है कि लोकसभा और विधानसभा का कार्यकाल सिर्फ एक बार, सिर्फ साल में एक बार ही बढ़ाया जा सकता है, एक साल के लिए बढ़ाया जा सकता है, ये बात बोली गई है। और वो कब? जब इमरजेंसी हो तभी। तभी आपको पता है कि नाइनटीन इमरजेंसी के दौरान जो है वो 10 महीने का कार्यकाल बढ़ाया गया था 1977 के अंदर। ये सब हो गई। अब क्या होता है कि कुछ सरकारें जो हैं, यानी कि कुछ राज्य के अंदर सरकारें जो वो समय से पहले भंग हो जाती हैं, ऑब्वियसली वो तो होना ही है। अब आप कितनी बार ये देखिए, नाइनटीन फिफ्टी, हमने देखा कि 1952 से जब इलेक्शन हुए लोकसभा और राज्यसभा के, राज्य की विधानसभाओं के, तब साथ साथ चले थे, चलते चलते कहीं पर भी भंग हो गई। किसी ने आ, कोई एमपी है, कोई एमएलए है, उसने अपना समर्थन पीछे किया, कुछ एमएलए ने पीछे हट लिए, तो जिससे सरकार गिर गई, सरकार गिरी वहां पर राष्ट्रपति शासन हो गया, या फिर कुछ ऐसी सिचुएशन आ गई कि वहां पर राष्ट्रपति शासन लागू हो गया, जिससे क्या होगा कि वहां की सरकार गिर गई। सरकार गिरने से वो उस प्रोसेस से बाहर हो गई जहां पर एक साथ चुनाव हुआ करते थे लोकसभा और विधानसभा के। तो ये सब चीजें समझने की जरूरत है कि एक साथ होना थोड़ा मुश्किल है। अगर पांच साल से पहले भंग होगी तो देखिए फिर वही घूम फिर कर हम उसी चुनाव की तरफ आ जाएंगे जो आज की डेट में। अगर आपने क्या किया कि लोकसभा और विधान राज्य की विधानसभाओं के चुनाव को एक साथ ले भी आए, कभी ना कभी वो टाइम आएगा कि किसी भी सरकार का आ, मतलब वो सरकार जो वो गिर जाएगी, जिससे वहाँ पर फिर से रा, क्या राष्ट्रपति शासन लागू हो जाएगा, या फिर वहाँ पे फिर से इलेक्शन की व्यवस्था आ जाएगी। तो वो सब चीज़ें होंगी जिससे क्या होगा कि वो एक चक्र जो अभी अभी जो चक्र अभी चल रहा है उसे आ, मतलब कि लोकसभा और राज्यसभा के राज्य की विधानसभाओं के चुनाव अलग अलग हो रहे हैं, उसी चक्र में वापस आ जाएंगे, तो उसका फायदा ही क्या है। इसके साथ साथ देखिए काफ़ी सारी जो जो रीजनल पार्टीज हैं उनका ये कहना है कि अगर आपने एक साथ लोकसभा और विधानसभा विधानसभाओं के चुनाव एक साथ करवा लिए तो जो रीजनल जो पार्टी है उनके जो यानी कि जो क्षेत्रीय जो मुद्दे हैं वो कहीं ना कहीं दब जाएंगे, उनको उनके ऊपर इतना ध्यान नहीं दिया जाएगा। आप सोचिए, आप चुनाव हो रही हैं लोकसभा के, आपने नरेंद्र मोदी जी को वोट देना है या राहुल गांधी को वोट देना है, तो आप सोचिए आप उसी और साथ ही साथ राज्य में विधानसभाओं के चुनाव हो रहे हैं, तो आपने उनको ही देखकर वोट किया, भाई आपने मोदी जी को वो देखकर वोट किया, आपने राहुल जी को देखकर वोट किया, कि आपने वहां की रीजनल पार्टी को देखकर वोट किया ही नहीं, आपने तो बस डाल दिया कि हाँ Congress आनी चाहिए या BJP आनी चाहिए। वहां की जो रीजनल पार्टी है वो कहीं ना कहीं वो दब जाएंगी। तो यहाँ बोला गया है कि देखिए साथ ही साथ एक जो होता है ना कि आपने पांच साल का मतलब कि उसके बाद ही लोकसभा और विधानसभा के चुनाव होने, उस पांच साल के दौरान देखिए जो मतदाता है मतदाता है वोट डालने वाला और जो नेता है उनके बीच का संपर्क जो है वो एक तरीके से टूट जाएगा। टूट ऐसे जाएगा कि देखिए अब ऑब्वियसली उसको पांच साल बाद काम पड़ेगा, तो ये तो आपने देखा ही होगा भारत के अंदर कैसे कि जो, जो नेता है वो कब किसी आम इंसान से मिलने आते हैं? वो तभी आता है जब उसको वोट की ज़रूरत होती है। आप कहें कि हाँ डेफिनेटली काफ़ी सारे जो नेता हैं वो काम करते हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ें आप देखते भी हैं कि जो नेता है वो तभी मिलते हैं जब उनको वोट के ज़रूरत होती है और तभी डेवलपमेंट प्रोग्राम हो रहे होते हैं, रिक्रूटमेंट या कोई जॉब मिल रही होती है तभी मिल रही होती हैं। अभी हाल ही में आप देख लीजिए, इन सब चीज़ें तभी तभी की जाती हैं जब इलेक्शन होते हैं। तो अगर आपने इलेक्शन एक साथ करवा लिए तो ये सब चीज़ें सामने आएंगी, मुसीबत हो जाएगी। इलेक्शन अलग अलग हो रहे हैं, जिससे क्या हो रहा है कि एमएलए जो है वो टाइम टाइम से मिलते रहे, एमपी जो है वो मिलते रहते हैं, जिससे क्या होता है कि पारदर्शिता बनी रहती है, उनके बीच में कम्युनिकेशन बना रहता है। तो ये सब चीज़ें जवाबदेही वहाँ पर बनी रहती है। ये सब चीज़ें जो है वहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो ये एक कुछ पक्ष में है, कुछ विपक्ष में। उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ रही होंगी सारी बातें। साथ देखिए केंद्रीय बल, देखिए जहाँ पर चुनाव होते हैं तो वहाँ पर केंद्रीय बलों की आवश्यकता होती है, बड़ी मात्रा में यहाँ पर केंद्रीय बल की जो आवश्यकता होगी। तो वहाँ पर जब केंद्रीय बलों की मांग होगी तो यहाँ पर क्या होगा कि बलों के साथ साथ मतदान की दलों की आवाजाही एक और मुद्दा जिस पर ध्यान दिया जाना चाहिए। देखिए ऑब्वियसली इससे फायदे भी हैं, नुकसान भी हैं, समय भी बचेगा, खर्च भी बचेगा, लेकिन साथ साथ काफ़ी सारी चुनौतियां भी जो हैं हमारे सामने निकल कर आ रही हैं। तो उम्मीद है आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। देखिए काफ़ी सारी पार्टीज़ हैं, ज़्यादातर क्षेत्रीय दल हैं, देश में एक साथ चुनाव करने का विरोध करती हैं। दरअसल ये जो इन दलों का एक मानना है कि देखिए जैसे मैंने कहा ना कि चुनाव एक साथ होने पर केंद्र के मुद्दे, राज्य के मुद्दों को गायब कर देंगे, तो बड़ी पार्टियां जो है चुनाव का फ़ायदा इनको ज़्यादा होगा, छोटी पार्टियों को चुनाव का फ़ायदा नहीं मिल पाएगा, वो कहीं ना कहीं पीछे रह जाएंगी या फिर एक तरीके से वो ख़त्म हो जाएंगी। ये सब चीज़ें हैं। तो उम्मीद है कि आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और एक साथ चुनाव लोकसभा के और राज्य विधानसभाओं के चुनाव करना क्वाइट पॉसिबल भी है और नहीं भी है। लॉ कमीशन ने कहा कि आप एक काम करिए, कुछ विधानसभाओं के चुनाव लोकसभा के साथ करवा लीजिए, कुछ एक के बाद में करवा लीजिए। ये सारी चीज़ें जो है वहाँ पर निकल के आ भी रही हैं। देखते हैं कि 18 सितंबर को जो विशेष सेशन बुलाया जा रहा है उसमें क्या-क्या जो टॉपिक हैं वो डिस्कस किए जाएंगे। तो बस आज के लिए इतना ही था। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है, समझ में आई है, तो मुझे कैसे बता सकते हैं, लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके। पीडीएफ के लिए फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for.